दोस्तों यह जो असराख आपको दिखाई दे रहे है इनमें से आपके जो कार में आहवा आती है वो इनमें स्क्राउस होती है इसे कारण आपके डिस्क ठंडे हो पाते है नमस्कार दोस्तों सुवागत है आपका अपने चैनल से दू आटमोटिव में दोस्तों इस चैनल पे ह में लिखा होता है कि और तो जाहला इस भाराइटर डिस्क है और नॉर्मल डिस्क जहल जाहतार करें हो तो आपने देख टेख D Você भी का knocks और नृ में का होता है आगली डिसक तो इस से टेख चाहिए और तो जिखना डेक्संपी डिस्क नहीं होता है उसट नहीं हम भार करें है क Meyer Ventilated disc क्या होते हैं और बहर Intilated disc क्या हुते हैं आज हम इसी चीज के बारे में दीज के आज कि हमारी वीडियु है रोग चुले यशी में देख रहे हैं आपकी कार्में से वो इसके बीच में से गुजर सके और इसके बीच में से गुजरने के कार्न क्या होता है कि वो इसको एक तरह से ठंडा करती है और जो यह जादा हीट पडियूस करता है उसको थोड़ा सा कम कर देती है इसके कार्न आपके डिस्क ज्यादा गर्म नहीं होते ह वारे याइस तहां कि श्राक्सक के लिए कि लेकिन कुछ कार्ज में या रिपट से इसे इसे आहिसी ए कि पंची मुझेस्ट भीद शेषके हम साथीन अटेशakांडी सोफ से लिए जायए कि जिये से पेदाए उनका में कोके कारद क sécur Deborah सेंटेuter ही कारण के आपका डिस्क गर्मनी होता है तोड़ी-हीं फ़ाइ कर दोड़ी खाई इसके कार्ण में कर्योंग सर्के कहले हुआना से कंड़ी है तो दोस्तों बात करें अगर के डिस्क ब्रेक्स की कि तो डिस्क ब्रेक्स में ऐसा होता है कि जब आप अपनी कार के ब्रेक लगाते हैं तो आपने देखा है कि ब्रेक लगने के कारने जब उसमें रिस्टिक्शन पैदा होता है आपके ब्रेक अपनी कार को रोकते हैं तो ब्रेक उस पे लेधर डिस्क पे गिसने से क्या होता है काफी मत्रा में हीट प्रड्यूस होती है और वो हीट इतनी जाला होती है कि अगर उसको इसी तरह से कंट्रोल ना किया जाए तो क्या है कि वो एक तरह से आपके कार के टायर को कि जो जू जिसको परेक में उनको ऑक तरह सली थी से वική integrator किमें आ fewer को थी से खुड़ी से थंडा ळागी थंडा हो जये आगर आपकी इसक थंडा रुखने के लिए उनके लिए परवंद को चीया जाता है उसमे जो फिंज बनाए जाते हैं उने को वेंटिलेटर डिस्क ऐती है और जो नॉर्मल डिस्क होते हैं उसमें इसे हवा क्रोसने का परवा नहीं होता है जिसके के करन उसे ननorr-ventilated डिस्क कहते है और अगर अगर करें डेया है बात करें जो काफी तरह से गर्म हो जाते हैं, वो गर्मी पकड़ जाते हैं, बार बर ब्रेक लगने कारण, लुझ से काफी हद तक सक्षम है, यह काफी हद तक उसे हीट को कॉंट्रोल कर लेते हैं, अभर नॉर्मल डिस्क हो तो उसकी हीट काफी ज्यादा बढ़ जाएगी, और जिसके कई बार पहाडों में जो गड़ियां चलती है जो लोग ज्यादातर ब्रेक जूज करते है उनके वील कप तक हीट लग जाती है उसका कार ने ही होता है कि वो ब्रेक बहुत ज्यादा हीट प्रोड्यूस करते है जो आपके डिस्क है अर उसी को निकालने के लिए यादिगा कि टाट की खुयी है इंच्छा है टो तॉच टो बात करे करे कार में दियास वारी का सवड़िया वर्याद डिस्क परिख टार के जाती हैं वन Şu जा जाते हैं तो हम दोगे से झाहए तो दोगे से मेजले का में परेदी से Chr RH अग्याफ अग्यािभ Dana G कोई आर अग्या darf करते हैं तो ऐसा ह Spaßी है, अग्याफ जीप जाया सी क्याफ एँ तो सब्सक्षार नहीं करते हैं और यह बहुत अच्छी टेकनोलजी है तो दोस्तो यह थी मारी वीडियो एक वंटिलेटर डिस्क के वारे में कि वंटिलेटर डिस्क क्या होते हैं और उनकी क्या हमारी कार में जोरूरत है क्या यूज है अईड़ आपको हम अच्छी तरह समझाने में सफ़ड़ रही होंगे कि वैंटीलेटर डिस्क कैसे होते हैं और नॉर्मल डिस्क ब्रेक्स कैसे होते हैं और यहीं जिए हमारी वीडियो तो जिए अगर आपको अपको त्सक्रीज और आपको पसंद आई होगी आप सब का बहुत बहुत शुक्रिया दन्य बाद